shivpuran के अनुसार अग्नि यज्ञ का महत्व कुछ इस प्रकार वर्णित है। ऋषियों ने सूत जी से अग्नि यज्ञ, देव यज्ञ, ब्रह्म यज्ञ और देव पूजा के महत्व के बारे में पूछा। सूत जी ने कहा, पवित्र अग्नि में द्रव्य और सामग्रियों को अर्पित करके हवन करना अग्नि यज्ञ कहलाता है। यह अनुष्ठान विशेष रूप से ब्रह्मचारियों के लिए है। प्रातःकाल का समय दीर्घायु प्रदान करता है, जबकि शाम के समय हवन करने से समृद्धि मिलती है। इंद्र आदि समस्त देवताओं के उद्देश्य से अग्नि में जो आहुति दी जाती है उसे देव यज्ञ समझना चाहिए। देवताओं का जो नित्य अध्ययन या स्वाध्ययन होता है उसे ब्रह्म यज्ञ कहा गया है। सबसे पहले भगवान शिव ने अपने लिए एक शुभ दिन अपनाया। शिव के वार या दिन के स्वामी सूर्य हैं। शक्ति संबंधी वार के स्वामी सोम, कुमार संबंधी दिन के स्वामी मंगल हैं। विष्णु वार के स्वामी बुध हैं और ब्रह्मा जी के वार के स्वामी बृहस्पति हैं। इंद्र के वार के स्वामी शुक्र और यम के स्वामी शनिश्चर हैं। अपने अपने दिनों में देवताओं की पूजा करने से शांति, समृद्धि और सभी प्रकार की सिद्धियां मिलती हैं।